cs rank के अंदर एवरी राउंड विक्ट्री निकालना चाहते हो?
हाँ।
यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियो देखने के बाद भी आपको कोई बेनिफिट नहीं मिल रहा है।
हाँ।
इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ cs rank के top 10 ऐसे सीक्रेट प्लेस जिनका अगर आप लोग यूज करना सीख जाते हो तो आप एवरी राउंड ही विक्ट्री निकाल सकते हो। और इन सभी हिडन प्लेस का यूज करना बहुत ही ज़्यादा
आसान है, आसान है।
नंबर 10 ट्रिक होने वाली है हमारी फैक्ट्री साइड पर। और इस ट्रिक को करने के लिए आपको जल्दी से रन करते हुए यहाँ ऊपर की साइड में ही आ जाना है। देन आपको यहाँ पर दो ग्लू वॉल को ऐसा लगाना है जैसे यहाँ पर मैं लगा कर दिखाऊंगा। और जैसे ही आप दोनों ग्लू वॉल को लगा देते हो आपको यहाँ पर ग्लू वॉल के ऊपर से यहाँ पर आ जाना है। बिकॉज इस ट्रिक को करते हुए आपके 5 ग्लू वॉल लगने वाले हैं, इसलिए आप लेग पॉकेट का यूज कर लें। और जैसे ही यहाँ पर आ जाते हो यहाँ पर आपको 3 ग्लू वॉल को ऐसे सेट करना है जैसे यहाँ पर मैं आपको करके दिखा रहा हूँ। और तीनों ग्लू वॉल को लगाने के बाद आपको यहाँ पर ग्लू वॉल के ऊपर ही चले जाना है। और ग्लू वॉल के ऊपर आने के बाद आप फैक्ट्री के ऊपर आ जाओगे, बिकॉज यहाँ से आप अपने टीममेट को भी कवर दे सकते हो। और जो एनिमी फैक्ट्री के बीच में जाकर फाइट करते हैं आप उनको भी इजीली किल कर सकते हो। और यहाँ से मैं आपको एनिमी को किल करके भी दिखा देता हूँ। और यहाँ पर एक एनिमी नीचे की साइड में ही होता है जिसको यहाँ पर मैं इजीली हेडशॉट लगाकर डाउन कर देता हूँ। और यहाँ पर अपना किल भी कंफर्म कर लेता हूँ। और यहाँ पर लास्ट का एक ही एनिमी बचा होता है जो एनिमी नीचे की साइड से ऊपर आ रहा होता है और उसको बिल्कुल पता नहीं होता कि यहाँ पर मैं खड़ा हुआ हूँ। और यहाँ पर उस एनिमी को भी किल करके डबल किल के साथ इजीली विक्ट्री निकाल देता हूँ। नंबर 9 ट्रिक होने वाली है हमारे रिमनाम विलेज पर। और इस ट्रिक को करने के लिए आपको एक ग्लू वॉल को परचेस करके इस साइड में ही आ जाना है और एक ग्लू वॉल को यहाँ पर लगा देना है। बिकॉज यह ट्रिक काफ़ी टाइम पहले बहुत ज़्यादा यूज होती थी, बट अब इस ट्रिक को कोई भी नहीं करता, इसलिए आपको इस ट्रिक का भी यूज करके देखना चाहिए। और यहाँ पर जो एनिमी खड़े होते हैं आप उनको ईजिली किल कर सकते हो। और यहाँ पर मैं दो एनिमी को डाउन कर देता हूँ और वह एनिमी भी सरप्राइज हो गए होंगे कि उनको मैंने कहाँ से डाउन कर दिया है। और एनिमी यहाँ पर खड़े होते हैं जिनको आप इजीली हेडशॉट भी लगा सकते हो। और यहाँ पर मेरे को एक एनिमी और दिखाई देता है जिसको भी यहाँ पर मैं डैमेज दे देता हूँ और यहाँ पर उस एनिमी को भी डाउन कर देता हूँ। और जैसे ही यहाँ पर जोन आता है आपको यहाँ से निकल जाना है। और यहाँ पर लास्ट का एक ही एनिमी बचा होता है जिसको मेरे टीममेट किल कर देते हैं। नंबर 8 ट्रिक होने वाली है हमारी न्यूयॉर्क डैम पर। और इस ट्रिक को करने के लिए आपको कोई भी मिडल रेंज की वेपन को परचेस करके यहाँ पर खड़े हो जाना है, बिकॉज एनिमी कंटेनर के अंदर से ही आते हैं जिनको आप इजीली हेडशॉट लगा सकते हो। और यहाँ पर मैं एक एनिमी को हेडशॉट लगाकर डाउन कर देता हूँ।
और यहाँ पर मेरे को एक एनिमी और दिखाई देता है जो वुकोंग करेक्टर लगाकर खेल रहा था और फाइनली उस एनिमी को भी डाउन कर देता हूँ। और यहाँ पर एक एनिमी इस साइड से आता है जिसको किल करने के लिए यहाँ से मैं आगे की साइड में ही निकल जाता हूँ, बिकॉज मेरे को पता होता है कि एनिमी इस साइड से ही आएगा। और जैसे ही वह एनिमी आता है उसको यहाँ पर मैं किल करके भी दिखा दूंगा और फाइनली उस एनिमी को भी किल कर देता हूँ। नंबर सेवन ट्रिक होने वाली है हमारी पोचिनोक साइड पर और इस ट्रिक को करने के लिए आपको कोई भी लॉन्ग रेंज की वेपन को परचेस करके यहाँ इस घर के अंदर ही चले जाना है, बिकॉज एनिमी आपको सामने की साइड से आते हुए दिखाई देते हैं जिनके ऊपर आप रश कर सकते हो और एनिमी को सरप्राइज किल भी दे सकते हो। और यहाँ पर मैं दो एनिमी को डाउन कर देता हूँ और वह एनिमी भी सरप्राइज हो गए होंगे कि उनको मैं कहाँ से डैमेज दे रहा हूँ, क्योंकि एनिमी यहाँ पर ऊपर की साइड में ही ध्यान देते हैं जिससे आप उनको ईजिली किल कर सकते हो। और यहाँ पर लास्ट का एक ही एनिमी बचा होता है जिसको भी यहाँ पर मैं फाइनली किल कर देता हूँ और यहाँ पर बहुत ही आसानी के साथ ट्रिपल किल के साथ मेरी विक्ट्री निकल जाती है। नंबर सिक्स ट्रिक होने वाली है हमारी कैप टाउन पर और इस ट्रिक को करने के लिए आपको एक ग्लू वॉल को परचेस करके यहाँ पर आ जाना है और एक ग्लू वॉल को यहाँ पर लगा देना है। देन उसके बाद आपको जल्दी से रन करते हुए यहाँ सीढ़ी के ऊपर से इस वाले घर के अंदर ही चले जाना है और यहाँ पर आकर आपको ग्लू वॉल के ऊपर चढ़ जाना है और ग्लू वॉल के ऊपर से आप इस वाले घर पर आ सकते हो, बिकॉज यहाँ पर आने के बाद आपको एनिमी की लोकेशन को देख लेना है कि एनिमी किस साइड से रश कर रहे हैं। जैसे ही आपको पता चल जाता है कि एनिमी इस साइड से आते हैं, आपको यहाँ से जंप करके इस वाले घर के ऊपर ही चले जाना है, बिकॉज यहाँ पर एनिमी सोच नहीं सकता कि कोई यहाँ पर भी आ गया होगा। और यहाँ पर आने के बाद मेरे सभी टीममेट किल हो जाते हैं और यहाँ पर मैं एक एनिमी को डाउन कर देता हूँ और जल्दी से अपना किल भी कंफर्म कर लेता हूँ। और यहाँ पर लास्ट के तीन ही एनिमी बचे होते हैं जो यहाँ पर नीचे की साइड में ही होते हैं, जिनके ऊपर भी मैं रश कर रहा होता हूँ। और यहाँ पर एनिमी को डैमेज भी दे रहा था, बट मेरे ऊपर बिल्कुल भी एम नहीं आ रहा था, क्योंकि यहाँ से आप एनिमी को ईजिली हेडशॉट लगा सकते हो। और यहाँ पर एनिमी नीचे की साइड में ही होते हैं और यहाँ पर एक एनिमी को और डैमेज दे देता हूँ और वह एनिमी भी पागल हो गए थे कि उनको यहाँ पर मैं कहाँ से किल करता जा रहा हूँ। और यहाँ पर मैंने दो किल कंफर्म कर लिया है और यहाँ पर जोन आगे की साइड में ही बन रहा था, इसलिए यहाँ से मैं जंप करके इस वाले घर के ऊपर आ जाता हूँ और वह एनिमी पीछे की साइड में मेरे को सोच रहे होंगे। और यहाँ पर एक एनिमी को हेडशॉट लगाकर ईजिली डाउन कर देता हूँ और उसका सोनिया एक्टिवेट कर देता हूँ। और यहाँ पर लास्ट का एक ही एनिमी बचा होता है जिसको किल करने के बाद यहाँ पर मेरा क्वाड्रा किल हो जाएगा और उस एनिमी को भी किल करके क्वाड्रा किल निकाल लेता हूँ। नंबर फाइव ट्रिक होने वाली है हमारी पोचिनोक साइड पर और इस ट्रिक को करने के लिए आपको दो ग्लू वॉल को परचेस करके यहाँ बॉक्स के पास में आ जाना है और दोनों ग्लू वॉल को यहाँ पर लगा देना है, जैसे यहाँ पर मैंने लगा दिए हैं। देन उसके बाद आपको बॉक्स के ऊपर चले जाना है और बॉक्स के ऊपर से आप ग्लू वॉल के ऊपर आ जाओगे, बिकॉज एनिमी इस साइड में ही आकर खड़े होते हैं जिनको आप इजीली किल कर सकते हो।
और यहाँ पर मैंने एक एनिमी को डाउन कर दिया है और अपना किल भी कंफर्म कर लेता हूँ। और यहाँ पर लास्ट का एक ही एनिमी बचा होता है जो यहाँ पर मेरे को बिल्कुल भी दिखाई नहीं दे रहा था, बट यहाँ पर मेरे टीममेट उस एनिमी को भी डाउन कर देते हैं और यहाँ पर बहुत ही आसानी के साथ मेरी विक्ट्री निकाल देते हैं। नंबर फोर ट्रिक होने वाली है हमारी फैक्ट्री साइड पर और इस ट्रिक को करने के लिए आपको कोई भी लॉन्ग रेंज की वेपन को परचेस करके इस साइड में ही चले जाना है और यहाँ पर आपको एक टायर दिखाई देता है जिसके ऊपर जंप कर देना है और यहाँ से आप इस वाले टायर पर आ जाओगे और यहाँ से जंप करके आपको इस पाइप के ऊपर से यहाँ आगे की साइड में ही चले जाना है और यहाँ से आपको साइड में जंप कर देना है और यहाँ से आपको थोड़ा आगे की साइड में ही निकल जाना है, because यहाँ पर एक इनविजिबल वॉल है जो हमें दिखाई नहीं देती, बट आप यहाँ से एनिमी को भी किल कर सकते हो। जो एनिमी इस साइड से आते हैं आप उनको इजीली हेडशॉट लगा सकते हो और यहाँ पर एनिमी कोई भी साइड से आए आप उनको इजीली डाउन कर सकते हो। और यहाँ पर जैसे ही मैं वेट कर रहा होता हूँ यहाँ पर मेरे को एक एनिमी आता हुआ दिखाई देता है जिसको यहाँ पर मैं इजीली डाउन कर देता हूँ और यहाँ पर जल्दी से अपना किल भी कंफर्म कर लेता हूँ। सो आपसे रिकमेंड करता हूँ कि आपको इस ट्रिक का भी यूज करके देखना चाहिए। और यहाँ पर लास्ट के दो ही एनिमी बचे होते हैं जिसको मेरे टीममेट किल कर देते हैं। नंबर फोर ट्रिक होने वाली है हमारी कैप टाउन पर और इस ट्रिक को करने के लिए आपको एक ग्लूवॉल को परचेस करके यहाँ डस्टबिन के पास में लगा देना है और जैसे ही ग्लूवॉल को लगा देते हो यहाँ पर डस्टबिन के ऊपर चढ़कर यहाँ से ग्लूवॉल के ऊपर जंप करके इस वाले घर के ऊपर आ जाना है और यहाँ पर बैठकर आपको पहले देख लेना है कि एनिमी किस साइड से रश करेंगे और जैसे ही आपको पता चल जाता है कि एनिमी पीछे की साइड से ही फाइट ले रहे हैं, आपको यहाँ से जंप करके इस वाले घर के ऊपर आ जाना है और यहाँ पर जो एनिमी इस घर के ऊपर होते हैं आप उनको इजीली डाउन कर सकते हो। और यहाँ पर मैंने एक एनिमी को डाउन कर रखा है और यहाँ पर उसके टीममेट को भी डाउन कर देता हूँ और यहाँ पर अपना किल भी कंफर्म कर लेता हूँ और यहाँ पर एक एनिमी को और फिर से डाउन कर देता हूँ और वह एनिमी भी सरप्राइज हो गए होंगे कि उनको यहाँ पर मैं कहाँ से डाउन करता जा रहा हूँ। और यहाँ पर लास्ट का एक ही एनिमी बचा होता है जो यहाँ पर मैं डैमेज दे देता हूँ और वह एनिमी घर के अंदर ही चले जाता है। और यहाँ पर लास्ट का जोन आगे की साइड में ही बन रहा था, इसलिए यहाँ से मेरे को जंप करना पड़ जाता है। और फाइनली जैसे ही उस एनिमी के ऊपर रश करता हूँ वह ग्लू लगा लेता है और उस एनिमी को किल करके इजीली विक्ट्री निकाल देता हूँ। नंबर टू ट्रिक होने वाली है हमारी मास इलेक्ट्रिक पर और इस ट्रिक को करने के लिए आपको कोई भी लॉन्ग रेंज की वेपन को परचेस करके इस साइड में ही चले जाना है, because enemy पीछे की साइड से आते हैं जिसको आप इजीली हेडशॉट लगा सकते हो। और यहाँ पर मैं एक एनिमी को डाउन कर देता हूँ और यहाँ से आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिल जाता है, because जो एनिमी यहाँ पर ड्रॉप को लूटने के लिए आते हैं आप उनके ऊपर भी एम लगा सकते हो। और यहाँ पर मैं एक एनिमी को और डाउन कर देता हूँ और यहाँ पर अपना किल भी कंफर्म कर लेता हूँ और यहाँ पर लास्ट वाले एनिमी को भी किल करके ट्रिपल किल के साथ बहुत आसानी से विक्ट्री निकाल देता हूँ। नंबर एक ट्रिक होने वाली है हमारी सीपीआर वाली लोकेशन पर और इस ट्रिक को करने के लिए आपको जल्दी से रन करते हुए यहाँ पर आ जाना है और यहाँ पर बॉक्स के पास आपको तीन ग्लू वॉल को ऐसे लगाना है, जैसे यहाँ पर आपको मैं लगा कर दिखा रहा हूँ। और तीनों ग्लू वॉल को लगाने के बाद आपको बॉक्स के ऊपर आकर यहाँ से ग्लू वॉल के ऊपर जंप करके यहाँ पर आ जाना है और यहाँ से भी जंप करके आप यहाँ पर आ जाओगे, because यहाँ से आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिल जाता है कि जो एनिमी आपके टीममेट के साथ फाइट लेते हुए आते हैं, आप उनको ईजिली किल कर सकते हो और अपने टीममेट को भी कवर दे सकते हो। और यहाँ पर मैं एनिमी के ऊपर फायर कर रहा था और यहाँ पर मैं एनिमी को डैमेज भी दे देता हूँ और यहाँ पर लास्ट का एक ही एनिमी बचा होता है, जिसको भी यहाँ पर मेरे टीममेट फाइट लेने के लिए आगे ही चले जाते हैं।